हेलो मेरे शेरों, तो कैसे हैं आप? toolmath में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम कंटिन्यू किए हैं। इसके पहले इसके पहले अगर आपने वीडियोस नहीं देखा है तो लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल हमने कंप्लीट किया है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फाइव वीडियोज आपकी आ चुकी है। जी, जो बच्चे आज पहली बार चैनल पे आए वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, पहले जाके चेक करें, फिर इसको देखें तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। तो चलिए देखिए क्या आगे क्या करना है। आज हमको क्या करना है, the relation between roots of the equation and coefficient. और दूसरा टॉपिक क्या है, to obtain the quadratic equation having given roots. That means मतलब इसका क्या है, आप इसका मतलब थोड़ा सा अच्छे से समझिए। आपको क्या है कि रिलेशन आपको देख, दिखाना है कि इसमें जो रूट्स आप सॉल्यूशन निकाले थे ना, एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो उसमें रिलेशन और किसका रिलेशन दिखाना हमें, कोफिशिएंट का और रूट्स का रिलेशन मिलना चाहिए। दूसरा क्या है हमारा, हम ऑब्टेन करेंगे कि कोई दो रूट्स हमको दिया रहेगा और हमें क्या, अभी हम क्या रहता था, इक्वेशन दिया रहता था तो रूट्स फाइंड करते थे। अभी क्या करेंगे हम, हमको रूट्स पता रहेगा और हम क्या करेंगे, इक्वेशन फाइंड करेंगे। तो दो चीजों को हमको डिस्कस करना है। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं और डिस्कस करते हैं। ओके, ओके, तो पहला टॉपिक हमारा जो है इसी पे हम क्या करेंगे, वर्क करके आगे बढ़ते हुए चलेंगे। क्या करना है हमको, हमें ये दिखाना है क्या, the relation between roots of the equation and the coefficient. Coefficient क्या है अब बताओ आप। कोफिशिएंट, एक तो ये कोफिशिएंट दिख रहा है, ये किसका कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, और ये किसका कोफिशिएंट है टोटल, ये एक्स का कोफिशिएंट है, ठीक है। इसमें और रूट्स में हमें क्या फाइंड करना है, और एक ये कांस्टेंट टर्म है इसमें भी, ये इसमें क्या करना है, हमें रिलेशन दिखाना है। तो ये तीनों में हम कैसे रिलेशन दिखाएंगे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, आपको क्या मिलेगा, five x square minus five x minus eleven x plus six plus minus six x equal to zero. Then you will get five x common ले लो तो आपको क्या मिलेगा, एक्स माइनस वन, या माइनस सिक्स कॉमन ले लो तो you will get x minus one equal to zero. That means x equal to क्या मिलना है आपको, एक एक्स इक्वल टू मिलना है सिक्स अपॉन फाइव और एक एक्स इक्वल टू मिलना है वन। ओके, तो आपको ये सोल्यूशन मिला। अब देखिए रिलेशन का क्या मतलब है, ये आपको क्या मिला, ये आपको मिला सोल्यूशन, और ये क्या हुआ, coefficient. Coefficient that means A की वैल्यू क्या दिख रही है आपको, ए की वैल्यू दिख रही है फाइव, बी की वैल्यू दिख रही है आपको माइनस इलेवन और सी की वैल्यू दिख रही है सिक्स। तो आपको रिलेशन का क्या मतलब है, रिलेशन that means अगर इसको हम क्या मान ले, इस रूट्स को हम, ये जो रूट्स मिला है इसको एक अल्फा मान ले, अल्फा क्या मिला हमको सिक्स अपॉन फाइव और बीटा को हम मान ले क्या वन, ठीक है। अब आप ये बताइए अल्फा प्लस बीटा क्या मिलेगा आपको, अल्फा प्लस बीटा, आप अल्फा प्लस बीटा फाइंड करिए, देखिए आपको क्या मिलता है। Alpha plus beta, alpha plus beta क्या मिलेगा आपको, six upon five, six upon five plus one, that means eleven upon five. Okay, आपको क्या मिला, इलेवन अपॉन फाइव मिला ना आपको, इलेवन अपॉन फाइव। That means आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि नहीं, आप इसको ऐसे लिख सकते हो ये बताइए, आप इसको भी ऐसे भी तो लिख सकते हो। और ये बताइए ये किसकी वैल्यू है, ये बी दिख, दिख रही है आपको, बी, और ये नीचे क्या दिख रहा है, ए दिख रहा है। That means आपको अल्फा प्लस बीटा क्या मिला, सम ऑफ द roots क्या मिला आपको बताइए, सम ऑफ द roots क्या मिला आपको, माइनस बी अपॉन ए। आपको क्या मिला, sum of, sum of the roots क्या मिला, बी अपॉन ए। अब आप करिए क्या, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, alpha into beta, alpha into beta, alpha into beta क्या मिलेगा आपको बताइए, six upon five into one. That's mean इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको क्या लिख सकते हो, सिक्स अपॉन फाइव, और इस सिक्स को क्या लिख सकते हो आप बताइए, सिक्स को क्या लिख सकते हो, सिक्स इक्वल टू क्या दिया हुआ है, सी, that means सी, और ए इक्वल टू क्या है, फाइव, that means ए। ये आपको यानी अल्फा इंटू बीटा क्या मिला, सी अपॉन ए। ये आपका समझ में आया मैं क्या बताना चाह रहा हूं। ओवरऑल क्या समरी आपको क्या मिली, समरी आपको क्या मिली, सम ऑफ द रूट आप क्या लिख सकते हो, सम ऑफ द roots क्या मिलेगा आपको, माइनस बी अपॉन ए। और प्रोडक्ट ऑफ द रूट क्या मिलेगा आपको, product of the root, product of the roots क्या मिलेगा आपको, सी अपॉन ए। ये था हमारा क्या, ये पहला टॉपिक था, फर्स्ट टॉपिक क्या था आपका, ये था। तो आप देखते ही क्या बता दोगे, सम ऑफ द roots की बात करेगा आप तो क्या लिखोगे, minus b upon a, that means क्या मिला है आपको, माइनस बी अपॉन ए, ये मिला इलेवन अपॉन ए। और यहां से प्रोडक्ट ऑफ द रूट क्या मिला आपको, सी अपॉन ए। तो ये हमारा टॉपिक पहला डिस्कस किया। चलिए एक इस पे एग्जांपल लेते हैं और अच्छे से क्लियर करते हैं। ओके मेरे शेरों, देखिए दो एग्जांपल हमने लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, हमें सम ऑफ द roots अगर निकालना है, प्रोडक्ट ऑफ द रूट दोनों करेंगे तो कैसे मिलेगा हमको। सम ऑफ द रूट अगर हमें फाइंड करना है तो क्या लिखेंगे, sum of, sum of the roots क्या मिलना है आपको। देखिए डायरेक्ट आप क्या करोगे, एक तो निकाल के सॉल्व करोगे, लेकिन आपको क्या यहाँ दिया हुआ है, सिर्फ क्या रखना है आपको, माइनस बी अपॉन ए। तो बी क्या है दिया है यहाँ माइनस फिफ्टीन अपॉन ए की वैल्यू क्या है वन। That means आपको सम ऑफ द roots क्या मिला फिफ्टीन। ओके, और प्रोडक्ट ऑफ द रूट निकालना हो तो प्रोडक्ट ऑफ द roots क्या है आपको मिलना, सी अपॉन ए। सी क्या है आपका फिफ्टी फोर। आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हो, एक मिनट दीजिए आपको मैं चेक करके दिखाता हूं। चलिए इसको जरा सा सॉल्व करिए तो क्या मिलेगा, x square minus nine x minus six x plus fifty four equal to zero. Okay, x common ले लो तो एक्स माइनस नाइन मिलेगा, माइनस सिक्स कॉमन ले लो एक्स माइनस नाइन मिलेगा equal to zero. Okay, x equal to क्या मिला सिक्स, एक्स इक्वल टू क्या मिला नाइन। ओके, अब देखिए आप सम ऑफ द roots करिए तो दोनों का सम करिए आपको क्या मिलेगा फिफ्टीन, दोनों का प्रोडक्ट करिए आपको क्या मिलेगा फोर। देखिए फिफ्टी फोर, देखिए आप ना। चलिए आप क्या करते हैं, हम, हम चलते हैं दूसरे वाले क्वेश्चन को, उसको भी लेते हैं और करते हैं हम काम तमाम। ओके, तो देखिए इसको भी क्या करना है आपको, सम ऑफ द roots करिए, find sum of the roots.
Sum of the roots क्या मिलेगा आपको, सम ऑफ द roots आप करोगे तो minus b upon a, minus b क्या है वन अपॉन ए की वैल्यू क्या है, ये आपको क्या मिलना है वन। देख रहे हैं ना, इसका ए क्या है, ए वन है, बी वन है, सी क्या है माइनस ट्वेंटी है। तो आपको क्या मिला, सम ऑफ द roots क्या मिलेगा आपको माइनस वन। ओके, अब आप प्रोडक्ट ऑफ द रूट देखिए, product of the roots, product of the roots क्या मिलेगा आपको, सी बाई ए, सी क्या है आपका माइनस ट्वेंटी। ओके, अब जरा सा इसको क्रॉस वेरीफाई करा सकते हो आप, देखिए विद इन मिनट हम करते हैं इसको क्रॉस वेरीफाई। आप क्या करोगे, आप x square plus five x minus four x minus twenty, आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमने पहले ही factorisation मेथड से सॉल्व कर लिया हुआ है इसको। तो आपको क्या मिलेगा x minus five, that's mean solution क्या मिला आपको, एक मिला एक्स माइनस फाइव और क्या मिला एक दूसरा एक्स क्या मिला आपका, आप इसको अल्फा बीटा भी रख सकते हो, अल्फा क्या मिला आपको माइनस फाइव और बीटा क्या मिला आपको फोर। अब जरा सा देखिए, आप दोनों को प्लस करोगे तो क्या मिलेगा, जरा सा देख लो यहाँ, तो प्लस करो तो दोनों को minus five plus four you will get minus one. Okay, fulfil कर रहा है कंडीशन। दूसरी देखिए आप minus five into four. Okay, देखिए मेरे शेरों जादू। ओके, तो चलिए हम दूसरे टॉपिक पे चलते हैं। ओके मेरे शेरों, तो हमने क्या किया, अभी जो पहला टॉपिक डिस्कस कर लिया, दूसरा क्या करना है, दूसरा देखिए to obtain a quadratic equation having given roots. That's means इसका मतलब क्या है, आपको क्या दिया रहेगा, अभी तक हमने क्या किया था, इक्वेशन दिया था, तो हम क्या किए थे, उसका roots फाइंड किए थे अल्फा प्लस बीटा। अब आपको क्या रहेगा, अल्फा बीटा पता रहेगा, आपको क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन फाइंड करना पड़ेगा। तो देखिए चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करते हैं। ओके, तो देखिए आपका एक फॉर्मूला होता है, इसमें फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला आप इसमें पुट करना है, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta. That means इसको आप ऐसे लिख सकते हो, x square, x square minus sum of the roots, sum of the roots और यहां एक्स, ठीक है, plus product of the roots equal to zero. ये क्या है, यही आपका, यही आपका फार्मूला है। बस इसमें क्या करना है, अल्फा बीटा की वैल्यू को ले जाना है, इसी में चिपका देना है, and then you will get your equation, quadratic equation. Okay, तो चलिए दो हम क्या लेते हैं, दो अल्फा बीटा लेते हैं और एक इक्वेशन फाइंड करके देखते हैं। ओके, तो सपोज कर लिया आपके पास अल्फा की वैल्यू टू है और बीटा की वैल्यू, बीटा की वैल्यू थ्री है। आपको बोल दिया क्या, Quadratic Equation फाइंड करिए। That means ये एक, ये दो एक्स की वैल्यू है जो क्या करेंगी, एक्स एक्सिस पे Quadratic Equation, जो हमारा इक्वेशन होगा एक्स एक्सिस पे दो जगह कट करेंगी। ओके, तो चलिए इसका देखिए सोल्यूशन क्या होगा। आप क्या करना है, सिंपल यहां रखिए आप x square, sum of the roots क्या मिलेगा आपको, माइनस फाइव मिलेगा ना, two plus three five x, Plus alpha into beta six. देखिए आपको कितने सेकेंडों में मिला ना, देखिए तो ये है toolmath का जादू। ओके, तो आप देखते रहिए, बस इसके साथ बने रहिएगा। ओके, तो चलिए एक दो एग्जांपल लेके और अच्छे से क्लियर करते हैं। ओके मेरे शेरों, तो क्या है आपके पास कुछ एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको क्या करना है आपको देखते ही बता देना है कि आंसर क्या होगा। ओके, तो देखिए मैंने आपको सिखा दिया मेरे शेर, दो मिनट में इसको क्या करेंगे, फिनिश करेंगे। आपको क्या कुछ भी नहीं करना है इसमें, विद इन सेकंड क्या करना है, फाइव थ्री एट, सम कहाँ है एट, सम कहाँ है एट, एट इधर दिख रहा है और एट इधर दिख रहा है, एट इधर दिख रहा है, एट इधर दिख रहा है। और क्या है इसमें, और क्या है इसमें, इसमें माइनस होना चाहिए, तो माइनस कहाँ है, यहाँ, खत्म खत्म। तो देखा आपको बस यही करना है, बिल्कुल यही करना है। ओके, खत्म हुआ क्या, टू ऑब्टेन Quadratic इक्वेशन। इस तरह से हमने पूरे कॉन्सेप्ट को क्या किया, Quadratic इक्वेशन को क्लियर किया। आगे की क्लास में हम क्या करेंगे, टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होंगे स्टेट बोर्ड के प्लस एनसीईआरटी को हम क्या करेंगे, कवर करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, toolmath आपके साथ बना रहे।